एलो दोस्तो स्वागत है अब से विकाँ मेरे यूट्यूब चैनल दपैनोवर में आज मैं पैन के अन्बोक्सिंग करने वाला हूं यह नहीं यह पैन की दोस्तो यह है मेरे नया फाउंटेन पैन मेरे अपने कलेक्शन में दोस्तो इसका नाम है लग्जर एफ एफ पी फॉर्मिलेस फॉंटेन पैन दोस्तो काफी अच्छा पैन है और 60 रुपीज है इसकी प्राइस और सभी गाइड दी गई है तो देखते दोस्तो यह पैन कैसा इसका फर्स्ट इंप्रेशन यह कैसा लिखता है कैसा चलता था दोस्तो चली इस वीडियो को शुरू करते हैं तो इसके इसकूंतर करें थेंबॉक्स है है कि तो इसके जन्षा बड़ी सीम्पल है की कि यहस्ता है यह हो गए इसकी दोस्ताइब ऊंबॉक्सिंग इंसके शुजज मुझे मिल गए हैं बट कोई बात नहीं है यहां पर हमको मिलेगा कैप रेट कलर में और ब्लू कलर में पैन इसकी निप सेक्शन दोस्तों काफी सीमिलर है इन दोनों पैन्स से जो कि यहां पर मेरे पास सेलो एकसीड है और मेरे पास कैमीलीन की फांटेंड पैन है जिख सकते है काफी सेलो को कर देते हम साईड मे यहां पर इन दोनों के चैप्सा को लगा देते पूरत है काफी अच्छा साइज दिया गया इस पेन का जो कि मुझे काफी पसंद आया चेले फिर इसमें हम लोग इंग डालके देख लेते हैं कि यह कैसा लिखता है करेंगे जो की काफी असान इसको इंसर्ट करना इसको बस अंदर डालना है और इसको ऐसे जमीन के तरफ पूश कर देना है दोस्तों ये चला गया कार्टरिज अंदर पर इसको और भी अंदर पुश करना है हाँ देखिए दोस्तों ये कीलीक सांड आपको आई मतलब कि कैप पस तो लगा जता हूँ शॉरी दोस्तो मुझे कैप को लगने में काफी परे इसके बैरल को में लगा दिता हूँ मुझे काफी परशानी हो रही है कि मुझे एक हाथ से अपना कैमरा पकड़ना पड़ रहा है और एक हाथ से अपना पैन तो मेरे पास कोई camera stand नहीं है आप support करेंगे तो मैं camera stand भी ले लूँगा तो please मुझे YouTube पर support कीजिए उसके बाद हमें करना क्या है कुछ देर तक हमें pen को ऐसे vertical position में रखना है शुरू में आपका pen दोस्तो अच्छा से नहीं लिखेगा but you don't worry क्योंकि it may take one hour to write perfectly ले चले दोस्तो इसमें इंक साथ आ गई होगी हम इसको लिखके देखते हैं दोस्तों इंक तो आप आगई है काफी खुबसूरत है इसे हम कुछ अब लिखके देखते हैं यहां पर तो यह मेरे पास एक copy है और यहां पर मैं लेखता हूँ यह है यह है फ.फ.प फॉर्मूलेस इसकी स्पेलिंग ऐसे होगी फॉर्मूलेस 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 इसकी प्राइज है रुपीज सिक्स्टी काफी दोस्तो वैट लिख रहा है काफी स्मूध है कर दोस्तो हर प्राइज रफ लिखता है बट बाद में काफी स्मूध हो जाता है और यह अभी भी बहुत ही स्मूध है और बाद में और भी स्मूध हो जाएगा थोड़ा इस लाइन पर फीड़ वैक है बट बाद में यह काफी स्मूध हो जाता है जो कि काफी अच्छा है और स्टेनले स्टील निप जो है तो काफी स्मूध है ग्रिप सेक्शन आपको एक प्लास्टिक कम मिलेगा और ट्रांस्पेरंट है जिसमें से आपको फीड दिखेगा और यहां पर आपको लगजर की ब्रैंडिंग मिल जाएगी और दो काट्रिजेज थोड़े कम है मुझे लगता है इसमें कम से कम 6 या 7 काट्रिज देना चाहिए बट पैन दोस्तों काफी लुप अच्छा दिख रहा है और लिखने में काफी अच्छा है तो दोस्तों यह डिल उतनी भी बुरी नहीं है दोस्तों आशाक करता आप सिभको मेरा यह अन्बॉक सब्सक्राइब कर दोस्तों चलता हूं दोस्तों मिलूंगा एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई